आज का जो कंसेप्ट है और जो रोज का कंसेप्ट है उसमें कोई अंतर नहीं है हमारा जो कंसेप्ट है वो एक है बस एक पॉइंट पर काम हम कर रहे हैं और उसको रोज रोज बताएंगे बार बार बताएंगे दिन में दोस वार बताएंगे हर बार बताएंगे और जब तक वो पूरा नहीं होगा तब तक बताएंगे और उसके हम भी बता रहे हैं और हम ना केवल इस वार बता रहे हम इसको कर भी रहें और तंसेप्ट एक लाइन का है जुड़ना है और जुड़ना है जुड़ेंगे तो जीतेंगे जिद्ध है जुड़ने की पहले भी जुड़े थे जीते थे फिर जुड़ेंगे जीतेंगे जितनी ज जल्दी जुड़ेंगे उतनी जल्दी जीतेंगे जहां जहां जुड़ेंगे वहां वहां जीतेंगे जब जब जुड़े थे तब तब जीते थे जुड़ना है और जोड़ना है और यही काम करना है और जुड़ना ही है क्योंकि जीतना ही है ऐसा नहीं चलेगा हम तो मर जाए पे पहुँचाना है ये इस positivity के साथ में हम ये काम लगातार करें और संग में ये काम लगातार कहा नहीं जा रहा है किया जा रहा है 26 जनवरी के बाद से समढ़ संग का काम करने का पैटर्न 180 डिग्री पे घूम जाएगा चै मेने लगे हमको इस बात में विश्वास दिलाने में कि समढ़ संग वो काम कर रहा है जो सब के मन का है और सब के हित का है और चै मेने के बाद लोगों को यकीन हो गया कि समढ़ संग हमारा पुराना संग है तो तेजी से इसमें जु किसी के भरोसे मत रहना किसी के भरोसे रहोगे तो उसका भरोसा तोड़ेगा ही जिसके भरोसे भी जाओगे वो भरोसा टूटेगा फिर मायूस हो जाओगे फिर परिसान हो जाओगे क्योंकि आप अपना काम जब किसी के भरोसे छोड़ोगे और उससे उमीद करोगे वो क्य है क्या आपने क्या उसे तंखा दी है आप क्या उसे पैसे दे रहे हो आपका क्या रिस्दार लगता है वो जितने भी लोगों के भरोसे काम यह छोड़ा गया और किया गया जिनको नेता बोलते हैं जिनको अभी नेता बोलते हैं जिनको दलाल बोलते हैं जिनको संग्ठनों के पदादीकारी बोलते हैं प्रधान बोलते हैं जनरल सेगर्टी बोलते हैं महासची बोलते हैं मंतरी बोलते हैं मले बोलते हैं या जो मठ बना के अलग-अलग संत और मठों में जो संट टाइप लोग रहते हैं वो है जिसके भी भरोसे आपने ये काम छोड़ा वो भरोसा आप का लूट के ले गया, आपका पैसा ले गया, आपकी इज़त ले गया, आपके बच्चों का भव से ले गया और जो बावा साब ले के आये थे वो भी ले गया, इसलिए समड संग में अगर आप ये सोसते हो कि यहां दस पांच लोग ज्यादा बोलते हैं, दस पांच लोग सोच लिया, और आपने निकम में होने की तरह बढ़ना सुरू कर दिया, कि अब तो जो है वो फलाना आदमी कर लेगा, आप तो ये संग बन चुका है, इसमें 20-50 आदमी है, आपके तो कोई नेता नहीं है, तो संग कर लेगा, आपके तो ये गुट कर लेगा, और हमारा करना नहीं है, बस हैलो हाई हो गया, काम खतम हो गया, हम तो जुड़े होएं जी, हम तो साथ हैं जी, हम तो साथ हैं, कहने से बात नहीं बनेगी, करना पड़ेगा, क्योंकि भरोसा आपका तब तक रहेगा, जब तक आपका खुद पर भरोसा है, और समण संग में हर व्यक् जाएगा आपने अगर निडने दस्वीस लोगों के उपर छोड़ दिये तो संठर बन जाएगा और वो दस्वीस लोगी लोग आपको गुम्रा कर देंगे बाद में लाला चा जाएगा उनके मन में अगर उनकी लगाम को लगा के नहीं रखोगे तो इसलिए अपने भरोस रह तो भही वो तो अपने लिए करेगा आपके लिए तो करेगा नहीं इसलिए इस बात को अच्छी तरह से गांट बांदेना अच्छी तरह से गांट बांदना क्योंकि अगर आपने अगर किसी भी छण किसी भी हलत में अपना भरोसा अपने से उठा दिया और दूसरे पर समन तो करते रहे, काम कौन करेगा इसमें, जुम्मधारी कौन लेगा इसमें, इसकी रक्षा कौन करेगा, इसकी देखवाल कौन करेगा, कैसे लोग इसमें काम करते हैं, उस काम को कैसे देखेगा, और कैसे खुद काम करेगा, यह तो परिवार है, इस परिवार में अगर सारा बोज आप एक आदमी के उपर छोड़ दोगे वो नहीं उठा सकता हर व्यक्ति को काम करना पड़ेगा इसलिए पहले भी जितने भी लोग थे वो सारे काम करते थे एक भी व्यक्ति ऐसा नहीं था जो नेता हो या व्यक्ति बाद में हो और सबकी खबर ली जाती थी महा ना कोई रिस्दारी होती थी ना कोई दोस्ती होती थी संग में अगर बैठ गए तो संग के नियम सर्वोपरी है फिर ऐसा नहीं चलता कि ये मेरे पड़ोस का है ये मेरा रिस्दार है ये मेरा बेटा है, ये मेरा भतिजा है, ये मुझे पहले से जानता है, इससे मेरा काम है, इससे मेरा बैपार है, इससे मेरी कुछ उम्मीद बनेगी, ये अफसर है, मेरा काम निकल सकता है, यहां नहीं चलेगा वो, क्योंकि संग में नहीं चलता हो, संग में तो जब बैठ जा करो तो फिर दोस मत देना कि हमारा क्या हुआ ये मत कहना कि हमने तो संग पर यकीन किया संग हमारा साथ सब कुछ था संग अगर आपका सब कुछ है तो आपने संग के लिए किया किया कौन सी जुम्मेदारी उठाई कौन सा काम किया आपने तब हिसाब खुद देखना कि वो का आपने सही से किया या नहीं हर व्यक्ति सही से काम करेगा तो तो समढ़ संग है और जब हर व्यक्ति अच्छी तरह से काम नहीं करेगा तो संग में पावर कहां से आएगी तो संग आपके लिए करेगा क्या क्या करेगा संग कुछ नहीं कर सकता क्योंकि संग का मतलब सब लोग तो काम का जब बटवारा हो तो लाइन में पीछ हमत खड़े होना काम का जब बटवारा हो तो लाइन में आगे आने का जगड़ा करना मैं करूंगा मैं करूंगा मैं करूंगा इतना काम करना कि काम थोड़ा पड़ जाए और मिल बाट के तो काम वैसे भी हलका हो जाता है अगर आप यह सोच रहे काम करेगा प्रिकास सिंग, काम करेगा सुधीर, काम करेगा सत्य प्रिकास परिहार, काम करेगा योगंदर कुमार तो भाई कितना काम कर लेगे उनकी अगर 100% बिक्षा होगी तो वो मर जाएंगे मगर समढ़ संग अपने गंतव्य तक अपने डेस्टिनेसं तक नहीं पहुचेगा समढ़ संग का ये नियम है कि जो व्यक्ति जो काम कर सकता है उस काम को हाथ पकड़के उठा ले हाथ बढ़ा के उठा ले किसी का इंतियार ना करें यहां कोई काम देने वाला नहीं है तो काम यहां बहुत सारे हैं अगर नहीं दिखाई देते हैं देख लो बाई चस्मा अपना साफ कर लो आंक मैं पाइं डाल लो लिंक भेजने का काम है जो आप लिंक भेजते हो वो डेली का काम है इस पोर्टल की जो छमता है हम जो इसका पैसा देते हैं वो 500 की है अगर एक हजार की इसकी छमता कराते हैं तो चार गुना महंगा पड़ता है तो 500 का हमने ले रखा है में अगर इसकी जो लिमिट अब तक पहुंची है मैं तीन सो पैंतिस लोगों की पहुंची है 165 लोगों का पैसा बेकार गया इसका मतलब हम जो 7,000 रुपया पे करते हैं उसमें से लगवग हमारा धाय जार रुपया वेश्ट जा रहा है तो संग का धाय जार वेश्ट जा रहा है और धाय हजार का जो नुकसान हो रहा है उसकी जुमदारी आपकी है क्योंकि वो पैसा आ से लेके साम तक लोगों को तीन सो पैंतिस लोग पांच दिन में चार सो नहीं हुए तो काम नहीं हुआ तो काम करेगा कौन एक आदमी अगर एक एक को भी जोड़ता तो छैस हो जाते तो हजार हो जाते इसका मतलब काम नहीं हो रहा है गप्पें हो रही है बाते हो रही है भा परसेंट अपने रिसोर्स इसका और टाइम का आपने समाज को देना है तो यह टेलिफून जो आपके हाथ में इसका पांच परसेंट आपको समाज को देना है और जो आपके गले में आवाज है और जो यह सरीर है यह बावास आपका दिया हुआ है इसका भी पांच परसेंट इस्तमाल करना है पूरे दिन बात करते हो तो एक घंटे जोडने और जोडने की बात करनी है एक घंटे सोले मेंट बैठती है एक घंटे करो उस फॉन का इस्तमाल करो जो फॉन का इस्तमाल कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं तो पोस्ट बनाओ नहीं कर सकते हैं तो वीडियो भेजो अगर आप नहीं बोल सकते हो तो एक घंटे वीडियो भेजो जितनी वीडियो और लगाता लगाता भेज़ो वीधा पीपल जहां जहां इसके पोश्टर बना सकते हाथ से बनाओ पोश्टर कौन सा आफ अतर को प्रिंट में छपते हैं क्या घर में बैठे हो कलम लो पैंसल दो बना दो पोश्टर समड़ संग यह नंबर यह नंबर जोइन करें किसी बुद्विहार पर लगा दो कहीं ऐसी जगा दो जह उनका है जिसने सारे हमारे अधिकार लिये हैं उसको बताना नहीं पड़ता यह काम करना है वो काम अपने आप करता रहता है कहीं भी बैठेगा उसका काम सुरू जाता है उसका मूँ चलना सुरू जाता है वो उसके कान नाग दिवाग सब खुले रहते हैं उससब पता रहत किया चला है क्या ने चला है वो अगेंश्ट बात करेगा वो यह नहीं सोसता कि मैं जहां बैठा हूं किसी संग का हूं या किसी संग्ठन का हूं या किसी का वो किता है मैं विचार धारा का बंदा हूं तो विचार धारा अपनी फ्लोट करता रहता है बहाता रहता है बताता र यह संग्टन नहीं है, संग है, इसमें मेंबर्सिप का कोई पैसा नहीं है, इसमें पबलिक से जिन्दगी में कोई पैसा नहीं लिया जाएगा, इसमें कोई नेता नहीं होता है, इसका कोई फाउंडर नहीं है, यह प्राचिन है, बहुत पहले का है, और इसमें सब जोड़ ज हो शह बार बताओ पूछेगा क्योंकि जब आप उसे सही तरह से प्लेसिंग करोगे सही तरह के से बताोगे तो उसकी जिग्यासा जहगेगे तो कितना चोटा सा काम है ये वो काम है जो आपने हर समय कटे रहते हैं जो नौर्मल सदस्टें है और जो सक्रे सदस्य हैं जो इसमे अब संग गठकों करें एकुश्चनान मुख्यवटरी मैं मुट्सरी खहता ост तो में इखता हूँ अपनी लिस्टें बनाएं और अपनी L government बना कर देखें कितनी महिलया हैं कितनी फोन करें ने फ़ोन करें पूछें तुम्हारे घर में कितनी मैंना है कितनी जोड़ी हुई है कितनी नही है ये कौन करेगा इस काम को The higher means को जो दॉकरों का समॉण USank का शवार है gonna tim Demon से क्या मदद है क्या ने चाहिए तो उनको फ़ों करो भाई कि हम को खोई यह चाहिए हम को यह चाहिए डॉक्टर आपको फोन करेंगे कि कोई आपके हैं वर्ड वाय या कोई नर्स या कोई और ऐसाइश टाफ है तो उसको हमें बताएं तो यह मीचुल अंडरेस्ट अंडरेस्टेंडिंग कौन पैदा करेगा आपस में फोन करने का कौन जज़वा पैद क्यों ही है रोज इतने लोग जुड़ना चाहिते हैं लोग इतने लोग जुड़ना चाहिते हैं तो डाटा नहीं पहुंसता उन तक लिंक नहीं पहुंसता तो कौन देगा किसकी जुम्मदारी है यहां सारे के सारे संगी हैं तो नहीं आता है तो किसी को फोन करके पूछ ल करना चाहिए वो किसका अंतिया करें कोई यह सेंट्रल बॉडी नहीं है कि वो जाकि यह कहेंगी बे तुमने काम करो इसारा कर दिया काम अपना सुरू करो तो कर अपना काम सब इंडिपेड़न करते हैं और सब जुड़े हुएं तो बुलेंसर समझ अपना काम करें तो साहजा समर्संग की मीटिंग होगी उनको बता दिया भाई आप कोबिड के वाद में कभी मीटिंग कर लो तो पुने समर्संग तयार है तो जो अमरावती समर्संग हो तयार है तो नाकुर समर्संग की मीटिंग होने वाली है तो उत्तरप्रदेश समर्संग की मीटिंग लग रही है ये गाओं अगर किसी का नाम जैसे बहादुर ग्रल का जो समर्संग है वो काम केई मिटिंग कर चुका है और गाओं के अंदर भी पहुंच गया है जैसे बरावली गाओं है तो बरावली गाओं का समर्संग बन चुका है अम्रोहा समर्संग बन चुका है आप अपने सिटी मे अपने सहर में उससे पहले जो नाम है उसके बाद समरसंग लगा के काम स्टार्ट करें यहां के बता दें पोर्टल पे वह फलाने महले का समरसंग बन गया है कालोनी है ना आपके हैं तो कोई कालोनी है किसी कालोनी का नाम अंबेड का नगर है तो कहो जी अंबेड का नगर का स एक से दो होते हैं दो से चार होते हैं, ऐसा कोई चम्नकार नहीं होता है कि एक साथी सो आदमी किसी समढसंग में आ जाएं। ऐसा नही होता कभी भी। जैसे व्यवक्ती भी अकिले चले थे तो एक रास्ते में मिला रास्ते तो वो कुछ पूछ पाचरा उसे बात नहीं बनी ligne उसको भी थोड़ा वह दिया फिर आगे जाके पांच मिल गे फिर पांच के शाट होगे पिर साट के सौ और और सो सो के करते करते वो पचास जार हो गए और पूरा उन्होंने पूरे देश को पढ़ा दिया जो सुरुआत तो एक से होती है दो से होती है तीस से होती है मगर यहां जो सुरुआत है वो बहुत अच्छी है वो इसलिए अच्छी है कि जो बाबा साब अमेटकर ने काम किया वो काम सारा का सारा ऐसा का ऐसा सेफ रखा हुआ है थोड़ी बहुत उसमें उठा पटा गंदगी बंदगी सी है वो सापसूफ कर कर लेंगे उसके बाद बीपी मौरिया ने जो पश्ची मुतर प्रदेस में काम किया वो बहुत बढ़िया काम था उस समय तो बताते हैं कि रिपब्लिकन पार्टी जो बावा साब ने मुना है ती उसके सब ज़्यादा एमले आयर मंत्री भी बना उस जमाने मेरे फादर ने उसमें काफी सही हो किया क्योंकि वो पीछे करते थे बीपी मौरिया संक्टरी मौरियन के साथ में इसलिए मुझे पता है उसके बाद मैं साब कासी नाम आए और बड़ा चवर किया दिन ना दोड़े दिन ना दोड़े दिन ना दोड़े और वो सारा काम है मगर वो सारा काम त्यार तो है बिखर गया है। इसलिए गया है क्योंकि संग्ठण उनлаग हो गए और चार मलाग एक्टिवेट संंग्ठण हो गए और सारे संग्ठण एक दूसरे के दुसमन भी हो गए। संग्ठन हो जाते साथ इतने सारे कोई दिक्कत नहीं थी सारे संग्ठन साथ रहते तो संग्ठन बन जाते तो तो बहुत ही बढ़िया हो जाता मगर कोड में खाज हो गया एक तो हमारे टुकड़े कर दिया और 30 लाक और 4 लाक टुकड़े कर दिया जो एक्टिव है और उपर स से के बिरुटो काम करते हैं. तो इतनी बड़ी समस्या प्यादा कर दी, जो बावजावा साद्स हमेख जितना काम कर के गए थे, कास्ट को जोड़के गए, SCST बना के गए, कास्ट सिस्टम खतम कर गए, SCST OBC दे के गए, जिसको एक करना था उसको खोल के उन्होंने 673 किया ही किया साथ साथ 29 लाग हो टुकड़े कर लिए अपने और ऐसे निकम में टुकड़े की हैं कि कार्रे करता को कार्रे करता से बढ़ा देते हैं उनके सब कार्रे करता अलग अलग पड़्चियां लेके घूमते हैं उनका एकी लेक्षा रह गया है कलेक्शन कितना है यह गारंटी है इस बात की मैंने अच्छी तरह बात की हुई है कि पहले 40 60 कमिशन चलता था यानि कि जो पड़्ची लेके आता है कर उसने पूरे दिन में 10 या रुपए खटा किया दरागे धंटा के जैसे भी तो 4000 उसको मिलता था एक खटा करने वाले को और 6000 वो संग्ठन में जमा करता है बाकाइदा बात हो रखिये मेरी जूट नहीं मूलता है मैं इस बात को और अभी मेरी एक बात हुई है किसी से वो केरे जी अब उल्टा हो गया है अब लाने वाला 60 ले रहा है और संग्ठन में 4,000 जमा हो रहे हैं इस पैटन में काम हो रहा है तो जब लक्षे ही पैसा एक खटा करना हो गया है और आदमी खटा करना लक्षे है यह नहीं है तो रिल्ट नहीं आने वाले है इसलिए समर संग में इस बीमारी को देखते हुए कहा गया कि पॉबलिक से कोई पैसा लेंगे नहीं जिन्दगी में कोई एकाउंट नहीं होगा जिन्दगी में कोई पटची नहीं कटेगी कोई अगर फॉन पे भी हमारी बात रिकॉर्ड करके कह दे कि हमने चंदा मांगा या हमने मेंबर्सिप का पैसा लिया या समर संग के किसी वेक्ति ने पैसा लिया तो आप खुल के एफाई आ करा सकते हैं उसके ठुकाई कर सकते हैं पटाई कर सकते हैं समर संग आप से कुछ नहीं कहेगा क्योंकि समर संग की ओपन पॉलिसी है है अरे बहिया समर संके ज्यादा खर्चनी होते यहां कोई आयाशी नहीं होती है कि मंच सजाएंगे उस पर फाइव इस्टार क्या बोलते सजावट करेंगे उस पर फूल मला लगाएंगे उसमें एसी और पंखे लगाएंगे उसमें सफेद कपले करेंगे खुब बड़ी-ब भोजन और शप्पन भोग के भोजन का इंजाज इंजाब करेंगे फिर मां लोगों को धर ड्राएंगे ध्मताएंगे सुनाएंगे फिर कि रोटी खाके जाना पैसा कहां से आता है सब समाज का पैसा है कोई यह सो देता नहीं वह सो रुपे की रोटी खाने के लिए हरा उतना और मेरा पंडाल कितना बड़ा और कितना पैसा बर्वाद होता है पैसा फालो चोड़ो जो भ बर्वाध होर रहा है समाज बर्वाद यह सब रसी और दफ्तर में अलग काटेगा और घर पे अलग काटेगा और पंचात में अलग काटेगा और बुद्भार में अलग काटेगा और सब हमारा यहां हमारा यहां बावा साथ का जनम दिन मना रहे हो या बावा साथ के जनम दिन के टुकले-टुकले कर रहे हो कुछ तो सोचो भा तो एक तो बावा साब की इक्षा के व्रुद मना रहा हूँ और न Sax chatter के टुकड़े कर रहे हो हुँ जो अस्थिती है और वो जो चल रही है वहाँ पर सारी की सारी वो इस्थिती हमको उबने नहीं देगे और उसकी जिम्मदारी हमारी है, क्योंकि उनके पोशक हम हैं, उनको खलाने वाले हम हैं, उनके पोशन जो देते हैं, उनको पैसा हम देते हैं, हम उनके टुकड़े किये हैं, दरसल उन्होंने टुकड़े नहीं, उनका तो धंदा है, जैसे वो कहते हैं कि मंदर में पुजारी का धंदा होता है, वैसे ही संग्टन में पधादीकारी का धंदा होता है तो लोग बड़े नराज होते हैं तो सवाशेवा कर रहे हैं, हमको धंदा बता दिया, ये स्वनवर संग वाले तो दिमाग खराविन का, कया संग्टन ने कुछ नहीं किया, संग्टनों को ऐसे हो गये हो और ये कहते हूं कि अधिकार क्यों जा रहा है और दो अप्रेल को जब वह हमारा एक कबच भी चला गया तब भी कोई संग्ठन नी आया बलकर एक संग्ठन ने तो लिखित में ऐलान किया है कि इस दो अप्रेल के आंदोलर से उसका कोई लेने दर नहीं है उसका कोई आदम नहीं जाएगा और अपने आपको बड़ा संग्ठन कहता है बड़ा क्या बोलते हैं मुक्ती दाता मुक्ती करांदी पता नहीं को ऐसी नाम लख रखियों सब जयाता पैसा लेता है वो संग्ठन और लिखत में उसका अभीरा मली बदा रहे समझाता है यह वा कि हमारे सारे अधिकार चले यह अच्की मेंट हूं है और उनको कहदो तो बुस्क्राइब करांती कारी नहीं है और अब बडलाव से पाइदा हो हमने जो पैसा दिया जो सपोर्ट किया और हमने जो आपको मानिता दी वो इसलिए दी कि बावा साब का कारवा वही रेना चाहिए अगर आगे नहीं बढ़ा सकते हो और सब्राइ пер Secondly से भंपोर्षान्प काले निकाले गये हैं इस बातको बताते नहीं है कि तैंकर को सारे डिपार्टमेंट बेच दिए इनी डिपार्टमें बहुत में बहुत्व आपके बड़े फोटो लेकर चोदर एक उपरेल को झूब जलूस और मोटите-पोटी पार्टियां होती हैं बावा थापकी और MTSL Eliot जैसे दिल्ली के डेपार्टमेंट में तीन तीन एस्अच्रोषन बनी होई हैं बावा साब की और तीनों बावा सापका जरदर बनाते हैं इस जदा सरमनाक बात क्या होगी और इनकी कैछstorm बनी है तब एक अंदर नहीं हुआ कि सरकारी डिपार्टमेंट ना बिके और एक एक करके बिक गए और जो सब सबसे पहलब डिपार्टमेंट जसको रेल बोलते हैं रेल भी बिक गए और रेल के जो एहे transaction के लोग थे हिले भी नहींगे ना बैंकों की रिश्य में सब चलेगे 9 कि अम आजिक संटन थे सी है माजिक संटन cosa je डावा किया और हर संटने अपनी ब्राच खोर्ल हिए और राजनिती की रिख जब तुम ऐसंगा काम करना तो एक यी करना थे मंगर एक नहीं करेंगे यह ठीक वह किस्टम है कि हमने पहले की दूकान खुली है कि हम चाबल बेचेंगे मगर हमने देखा साबून बेचने में मुफा है तो साबन भी रख लिया फिर हमने देखा कि लिपिस्टिक बेचने में मुनाफ़ा है तो लिपिस्टिक भी रख ली फिर हमने ये देखा कि ये कपड़ी बेचने का मुनाफ़ा कपड़ी रख लिये तो वह सारा सारा मामला वही है कि उनको जिसम मुनाफ़ा देखाए देता ल जाना हे तो ख़क्रते हो जाओ धर्भे का एक ब्राश में जाओ तुम्rau नहीं आता भाई कि सारे अलगले ब्रांच खोलोगे तो वैसे ही तुम सारे सारे कितने प्रशंटों तुम्हारा होगा क्या क्या नहीं होगा और तुमको समझ में नहीं आती है तो कोई बात नहीं हमको भी समझ में नहीं आती सबसे बड़ी बात है कि मुर्खतों हमें जो उनको मानता दे मूनेंगे क्योंकि एहंकार और एहंब बहुत बुली चीर होती है आदमी मर जाता है मकर एहंकार हम मानता नहीं है वो कभी नहीं मनेंगे क्योंकि उनको परियास करके देखा है संग्ठन को बिला युर्वाकर बात हुई और सबसे कहा कि खटे हो ज्याू औहां हना ने आ। बड़ा साथर था खो हमको कैसे कैसी हम GO काम करने वह थी है अरे भाया तेररे संघंठनदण हमसे चलते हैं हमारे जैसे आम आदमी से चलते हैं जब हम्हों मर जाएंगे गा मूर्क तो गड़ जाएगा सुख जाएगा पत्र उड़ जाएंगा उसके किस बात कर नियता रहेगा तो चुब हो गया अपना सा मूह लेके बात तो सही है हैं चात्र इतना था कि उस मीटिंगी रिक वेक्तिनें यह नहीं कहा हमने इक खट्ट से तोटते हुए तुम्हें सरभ नहीं आती है तुम एक के दो और डोगे चार चार की आठ्ट और आठी सुले तुम संधर मनाते हो तब तुम कोई मिटिंग नहीं करते ना तुम समाज से पूछते कि इसको तूटने नहीं पहले बटवारा है कर लो जो से यह पर चंदह बंद आगये उसासाब ने कहा है समाज होता है समाज का मतलब यह संग होता है तो संगों को पैसा देना है तुम संग बना लो पैसे ले लो तो संग बनाओ वह सारे खट्टे हो जाओ मने कौन करता है बावा साब ने यह कब का था पे बैक टू संग्ठन बताओ अच्छा अगर अपने संग्ठन को समाज कहते हो और संग कहते हो तो यह बताओ किसको दें ब लोगी सारे चोर हैं इसलिए हमें अपने बच्चे बचाने हैं तो उनका जगड़ा तो हम देख लेंगे बाद में क्या है क्या नहीं है पैसे देने बन तो समढ़ संग में यह उपनली पॉलिसी है कि अपने लोगों कोई खटा करने के लिए अपने ही सारे कोई बाहर के लोग्गर ne क्ठाहें तो ठोड़ा कर्म बन सकते हैं को बनना चाहिए बुल्कु बात मालेगे बावास आपके उड्जादा फो राजितिक रूप से खो ग्या से खते हो गया थामाजी रूप में खटे हो ग्यां अग्णि कर्म push प्राइविट सेक्टर में नौक्रियां उनमें खट्टे हो एक जिगा और फिर इन सब को एक खट्टा करो इनकी कमांड एक करो और पैसा भी हमसे एक जिगा लो अलग अलग नहीं यह नहीं कि धम का पैसा लग जा रहा है सरकारी करम चाहिए जो सामाजी संठर होंगे पैसा ल देंगे बावासापके कहेयर हुं सारी society को देंगे तक यह जान हमारी बچ जाएगी अचा उनके होने में देर है तो कि अब यह पहले आप पैसा बंद करोगे। फिर भूख मरेंगे फिर ट्रमे माजी करेंगे किए हम इस खते हो रहें खती हो रहें पुरा बहना करेंगे Depart इसको आपको तेज करना पड़ेगा। काम मत करो तो आप ये देखो कि आपको अपने बच्चों के भविश्चे के लिए कितनी जल्दी है आपको अपने अधिकार बचाने की कितनी जल्दी है उतना काम करो जितना काम करते जाओगे उतनी जल्दी बसते जाओगे उपर यह आप यह सोचो कि समझ संग में बहुत बात नहीं बनती, समझ को तो यहां बहुत अच्छे समझाने वारे आ जाएंगे, कोई किताब लेके आ जाएगा, कोई पोथी पत्रल लेके आ जाएगा, कोई सम्विधान लेके आ जाएगा, कोई धंपद लेके आ जाएगा, कोई त्रिपिटर लेके आ जाएगा, कोई कबीर क का अंतियार मत करो भाई और अगर काम करने की कूबत नहीं है तो फिर सपना छोड़ दो इसलिए 26 जनवरी से यह जो सिस्टम है 180 डिग्री खूम जाएगा 180 डिग्री मतलब है कि यह जो पांच मही से वैसे तो बहुत पहले चल दा है पांच मही से लेके और 26 जनवरी तक almost हम भ पिर आपको काम के जम्हмद ऐल्या नहीं पड़ेगी फिर यहां काम की बास जाधा हो ओगी और भाषन की कम gefए बाशन उनके लिए होगा जो पहली बारा आते है उसके लिए बहुत साई लोग एक्सपर्ट हो गहाई है वीड़िईयो काम करें है इसका आप अपनी वीड़ि तो फोट जा चुमी है पहले। थोड़े से लोग अभी रहे हैं जो भाशन कर रहे हैं र काम नहीं कर रहे हैं तो या तो उनको काम करने पड़ेगा या वो भी चले जाएंगी। मगर 26 जन्वरी के बाद यहां वो लोग आने वाले हैं जो बहुत ज़्यादा काम करने वाले हैं, सालेंट रहते हैं, कर्मठ हैं, और जिनमें सच्मा जजवा है भावसाब का, वो निकल के आने वाले हैं, और उनकी संख्या बढ़ने वाली है बहुत तेसे, आप कहां स्टेंड करते हैं, आप कहां खड़े होते हैं, आप भावसाब meeting attendee की और काम कुछ नहीं किया तो उसकी meeting attendee लिखी जाएंगी к भी meeting niin तो काम करना पड़ेगा अगर काम नहीं करेंगे तो प्रणाम का दियार मत करना फिर तो किसी संग्ठर में चले जाना संग्ठर हुनों में क्या होता है पद ले लो collector साथ हजार रुपय उनको दे दो बीच की कुर्सी बैठ जाओ साल में दो बार फंक्सन होगा एक बावा साथ के मरड़ दिन पर एक बावा साथ के जनम दिन पर खुब लंबे बाशन पिलना दस या रुपया देना सो सो रुपय की दावत खाना उसके बाद में पूरे साल संथ बसता ध्यान रखना जिसका समाज नहीं बसता उसका कुछ नहीं बसता ऐसा ही हुआ सोक के समय असोक के संग के बाद में जब हमारे संग तूट गए और खतम हो गया तो मरे हुए का मास खाने की नौबत आ गई हम जो बचे हैं आज जो हम यहां बैठे हैं मफरा डालके और बेडिया की फर की टोपी पैन के यह वो लोग हैं जिनके पूर वजुन हैं मरे हुए गाए भैस खाएं सुखा सुखा के खाएं हैं वून की संतान हम बचे हैं कैसे हैं हमको बचाया है और कैसे बचे हैं तो आज हमारे अंदर यह पूबत अकल है कि हम सम्विधान के रहते इस सब चीजों को बचा ले तो हमको लग जाना चाहिए और अगर नहीं लगते हैं तो अपसोस मत करना अपनी उलाद से कह के जाना कि बावा साब अकेले हमारे लिए हैं टोपी भर और यह चसमे और यह सब मफर वगरा देखे गए मगर हमें बार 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 बताने वे भी हम आप सबी से यह निविदन हैं कि अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सबी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं, आप YouTube पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्हीं की बात को सरल भासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संगं सरेनं गच्छामी संगं सरेनं गच्छामी तूथियं पी बुद्धं सेनं गच्छामी दूथियं पी बुद्धं सेनं गच्छामी तूथियं पी धम्मं मर्सेनं गच्छामी दूथियं पी बुद्धं सेनं गच्छामी तूथियं पी सेन्गं सेनं गच्छामी बुखियं पी संगं सर्णं कच्छामी तर्तियं पी बुद्धं सर्णं कच्छामी बुद्धं सर्णं कच्छामी तर्तियं पी संगं सर्णं कच्छामी